कन्या राशी वाले दोस्तों ग्रैग उचर के नुसार आपके घर बरवार में भाग गया धन, सुक, शान्ति और समरिदी आने के लिए तैयार है शुकर के अशीर वाब से कटोंब में खोशियों का परवेश होगा धन के आवगमन में तेजी आएगी बैंक बैलन्स बढ़ेगा शुकर की शुकता मौज करा देगी शुकर उन सब वस्तों का कारक है जिने पाने की कामना आजकन हर किसी के मन में होती है शुब शुकर वाला व्यक्ति हर प्रकार की सुख और सुविदाओं से घिरा रहता है शुकर की क्रिपया प्रापत हो जाए तो जीवन किसी राया महराया से कामन ही होता है हर प्रकार के सुखों का उपभोग करने का मौका मिलता है बहुत एक सुख है श्वरिया शानों शोकर उत्तव वहन सुख प्रेम प्यार भोग विलास के कारिया विस्तर सुख लगजरी लाइफ स्टाइड किसी वस्तू की कोई कमी नहीं रहती है। आपकी राशी के लिए शुकर का महत्तव और बढ़ गया है क्योंकि आपकी राशी के लिए शुकर बहाग गया उर्धनबाब का स्वामी भी है। रजेश कालिया हार्दिक स्वाइद करता हूँ आपका अपने यूटीब चैनल अच्छी तैस्पोर मास्टर में। मेरे कन्या राशी वाले दोस्तों कैसे हैं। दोस्तों आज कल शुकर आपकी राशी के प्रथम बाप अर्थात आपकी राशी में संचार कर रहा है। शुकर के सैयोग में कमी, भाग्या और धन दोनों की स्थिती को भी कमजोर बना रही है। लेकिन गुरु देव का अशीरवाद आपको प्रापत हो रहा है। जब देवताओं के गुरु भरस्पती के साथ साथ असूरों के गुरु शुकरा चार्या का भी अशीरवाद प्रापत हो जाएगा तब सोनने पर सुहागे जैसा कार्या होगा। ब्रामान के दोनों महत्त पुर्ण ग्रैहूं की शुकता परसंता परदान करेगी किसी वस्तो की कोई कमी नहीं रहेगी। अठारा सितंबर को शुकर राशी परवर्तन कर प्रथम बाप से परस्थान कर आपकी राशी के दुवित्य भाव में प्रवेश कर जाएगा इस बाप पर शुकर के बेहतरीन प्रिनाम देखने को मिलते हैं। उपर से आपकी राशी का दुवित्य भाव शुकर का अपना भाव है। अपने भाव पर संचार से शुकर का बल और अधिक बढ़ जाएगा। इसलिए अती उत्तमफल देखने को मिलेंगे। दुवित्य भाव दन, वानी और कटोंब से सबंदित कुणली का महत पुरण भाव है। इस भाव को दन भाप के नाम से भी जना जाता है। धन भाप पर शुकर का संचार दन से सबंदित सुखों में व्रिदी करेगा। केवल दन ही नहीं बलकि अनेकों सुखों का अपभो करने का मौका मिलेगा। अन, धन और फन की कोई कमी नहीं रहेगी। सौंद्रिया परसादन, हीरे, मौती, महंगे, रतन, जुविलरी, साज, सज्जा या अन्या, इस्ट्रियों से सबंदित, वस्तूं का कार्या वेपार करने वाले वेपारी दोस्तों को विशेश रूप से लाब मिलेगा। परचूर मात्रा में धन लाब के योग बनेंगे। लंबे समय से अगर आप लग्जरी गैजर्ट्स, महंगे फोन, आईफोन, कीमती, वस्तर, वाहन, महंगे रतन या अन्या सुक सादमों पर खर्चा करने का सोच विचार बना रहे हैं तू। अब शुकर क शुकता इन वस्तूं से सबंदित सुखों में व्रिदी करेगी। आपका धन कहीं रुपाट का या फसा हुआ है तो भाग्या के सैयोग से काम प्रियास करने से सरलता से प्रापत हो सकता है। भाग्या बाप के स्वामी शुकर का धन बाप अपने भाप पर संचा भाग्या क भी बल परदान करेगा भाग्या की प्रवल शक्ती प्रापत होगी। भाग्या के सैयोग से धन से सबंदित रुके हुए कारया पूरान होंगे। इस्तरी पक्ष के माध्यम से धनलाप की योग बनेंगे। शुकर दंपत्या कारक भी है। शुकर की मजबूस थिति दंपत् दी करेगी पती पत्री में पहले से अधिक प्रेम प्यार और अकरशन देखने को मिलेगा विद्यारती भी शिक्षा के शितर में अच्छा कारिया करेंगे वह दोस्त जो वानी से सबंदित काम करते हैं या गायन वादन से जुड़े हुए हैं शुकर कि इस गोचरकाल में उनक की वानी कोयल जैसी कोमल और मदूर देखने को मिलेगी कला के शितर में अच्छा कारिया करेंगे इस अवदी में कोई सौंग कॉंपेटीशन वगेरा होता है तो निश्चित ही सफलता प्रापत करेंगे शुकर मायूस नहीं करेगा कुंडली का दुईत्य बाव चहरे से भी सौंदित है जब गोर वरन का ग्रैश शुकर चहरे पर संचार करेगा तो चहरे को भी गोर वरन जैसा बनाएगा सौंद्रिया में पहले से अधिक निखार देखने को मिलेगा शुकर के पिछले गोचर से क्टुम्बी जनों के साथ कोई मतवेट चले आ रहे हैं तो अब वह मतवेट भी दूर होते दिखाई देंगे सबंदों में सने और मदूरता का भाब पैदा होगा भाग्या का सैयोग करियर में भी सफलता दिलाएगा करियर में पेशारी परिशानियों से चुटकारा मिलेगा मान समान और प्रतिष्ठा बढ़ेगी शुकर प्रेम प्यार और भी है इसलिए शुकर की मजबूस्तिती प्रेमियों के प्रेम्स बंदों को भी मजबूस्त बनाएगी प्रेमी जंच के साथ गर से बाहर रेस्टोरेंट और गेरा में स्वाधिष्ठ वेंजिन खाने का अनंद प्रापत करेंगे धन बाप से शुकर की अश्ठम बाप प्रेमात से धनलाप के योग बनाएगी यह धनलाप किसी भी रूप में हो सकता है पैत्रिक सम्पतिस बंदी सुसराल पक्ष के माद्यम से इंशूरंस के रूप में पुराने समय में किये किसी निवेश से या अन्या किसी भी रूप में हो सकता है सुसराल पक्ष सहयोग करन पहले से आपके साथ बना हुआ है अब शुक्र भी महरवान रहेगा जाते जाते कमेंट बोक्स में करम फलदादा शनी की जह जाकार करते जाएं साथ में लाइक शेर कमेंट्स और सबस्क्राइब करना ना भूलें